नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल Bhoomi recipes पे। और आज की मेरी प्लेटिंग को देख के आप समझ ही गए होंगे कि मैंने जो थीम ली है वो है इंडिपेंडेंस डे को मद्देनज़र रखते हुए। तो ये जो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये इंडिया की one of the favourite recipes में से एक है Jalebi, जो कि बहुत इजी और बहुत टेस्टी तरीके से हम आज बनाने वाले हैं। तो बिना वक्त ज़ाया किए चलिए बढ़ते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। तो सबसे पहले मैंने एक बोल ले लिया है, उसमें मैंने डाला है एक कटोरी मैदा, साथ में मैं डाल रही हूँ एक चम्मच बेकिंग पाउडर। उसके बाद हम इसमें डालने वाले हैं तीन से चार टेबलस्पून दही। तो दही आप खट्टा अगर हो ना तो वो यूज़ करिएगा। खट्टी दही यूज़ करने से क्या होगा, हमारा जो ये Jalebi का बैटर है वो बहुत अच्छा बनेगा और Jalebi हमारी बहुत अच्छी निकल के तैयार होंगी। तो अब हम इसमें डालने वाले हैं धीरे-धीरे करके पानी। तो पानी हमें धीरे-धीरे करके इसमें ऐड करना है और बैटर की कंसिस्टेंसी आप बराबर इस वीडियो में देखते रहिए, उसी कंसिस्टेंसी में आपको बैटर रखना है। तो पानी ऐड कर लेने के बाद हम विस्कर की मदद से इसको अच्छे से बीट कर लेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहें। बैटर हल्का सा स्मूथ हो जाने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे चावल का आटा, जो कि मैंने एक चम्मच इसमें यूज़ किया है। चावल के आटे से जो हमारी ये Jalebi हैं वो हल्की क्रिस्पी तैयार होंगी। अब विस्कर की मदद से हम फिर से इसको अच्छे से पूरे बैटर में मिला लेंगे। तो इसको एक ही डायरेक्शन में हम अच्छे से बीट करेंगे ताकि जो हमारा बैटर है वो इस तरीके से स्मूथ हो जाए। और बैटर स्मूथ हो जाने के बाद अब मैं यहाँ पर दूसरा बोल ले रही हूँ, क्योंकि मुझे कलरफुल Jalebi बनानी है, फ्लैग मैंने थीम रखा है अपनी इंडिया का। तो इस स्टेज के बाद आप इसमें कोई सा भी कलर ऐड कर सकते हैं, जिस कलर की आपको Jalebi चाहिए वो कलर आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, एक बोल में मैंने डाला है ऑरेंज कलर और दूसरे बोल में मैंने डाला है ग्रीन कलर, जो हमारे इंडियन फ्लैग के कलर्स हैं। तो अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे अपने पूरे बैटर में। ये जो फूड कलर मैंने यहाँ पर लिए हैं ये मैंने एक एक चुटकी दोनों बैटर में डाला था और देखिए कितना अच्छा कलर इसमें आ चुका है। तो फूड कलर का जो क्वांटिटी है ना वो आप एक चुटकी ही रखिएगा, उतने में बहुत अच्छा कलर हमारे जो बैटर में है वो आ जाता है। तो कलर डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और देखिए कितने प्यारे कलर्स हमारे इंडियन फ्लैग के इसमें आ चुके हैं और Jalebi बनने के लिए बैटर एकदम रेडी है। अभी के लिए हम इस बैटर को साइड पर रख देते हैं और हम तैयार कर लेते हैं चाशनी। तो चाशनी के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ डेढ़ कटोरी चीनी और साथ में मैं लूँगी इसके एक कटोरी पानी। तो पानी हमें इतना ही ऐड करना है। इसके बाद हम इसको साइड पर रख लेंगे और हम फिल कर लेते हैं अपने कोन जिससे हम Jalebi बनाने वाले हैं। तो यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ दूध के खाली पैकेट्स। अगर आपके पास पतले नोज़ल वाली बॉटल है तो आप उससे भी Jalebi उतार सकते हैं, बट मेरे लिए ये दूध की थैलियाँ बहुत कन्वीनियंट रहती है तो मैं मोस्टली दूध की थैलियाँ ही यूज़ करती हूँ इसमें। तो एक थैली में मैंने डाल लिया है ऑरेंज कलर वाला बैटर और दूसरी थैली में मैं डाल लूँगी अपना ग्रीन कलर वाला बैटर।
बैटर फिल हो जाने के बाद अब हम एक गैस पे रख देंगे चाशनी को बनाने के लिए। तो जो पैन में हमने चीनी और पानी डाला था उसको हम एक चूल्हे पे रख देंगे और साथ ही साथ हम दूसरे चूल्हे पे रख देंगे कढ़ाई। तो कढ़ाई यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, हमें ना फ्लैट कढ़ाई यूज़ करनी है जिसका बेस एकदम फ्लैट हो और उसमें हम डाल देंगे घी जिसमें कि हम Jalebi उतारने वाले हैं। आप चाहे तो ऑयल भी इसमें यूज़ कर सकते हैं एज़ पर your convenience. और साथ के साथ आप जैसे देख रहे हैं हमारी जो चाशनी है वो उबल रही है, उसमें मैंने डाल दिया है एक चम्मच नींबू का रस और दो से तीन इलायची मैंने इसमें डाल दी है ताकि हमारी Jalebi में इलायची का बहुत अच्छा फ्लेवर आए। तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें अच्छा खासा बॉईल आने के बाद हम इसको बंद कर लेंगे। जैसे ही हमारी जो चाशनी है वो हल्की हल्की गाढ़ी होने लगेगी। तो नींबू का रस इसमें ज़रूर ऐड करिएगा ताकि आपकी जो शुगर है वो क्रिस्टलाइज ना हो। तो घी भी हमारा गर्म हो चुका है। अब हम कोन की मदद से इसमें Jalebi निकाल लेंगे। तो सबसे पहले मैं ऑरेंज कलर वाली जलेबियाँ निकालने वाली हूँ। तो देखिए मैंने आ, किस तरीके से ये Jalebi निकाली है। बहुत हल्के हाथ से आपको इसमें पोर करना है बैटर और छेद को ना आप हल्का पतला रखिएगा ताकि जो हमारी Jalebi है वो क्रिस्पी क्रिस्पी तैयार हो, एकदम पतली पतली जलेबियाँ तैयार हो। अब Jalebi को इसमें डाल लेने के बाद एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि एक साइड आपको Jalebi को बनाना है 10 से 12 सेकंड के लिए और फिर हम इसको दूसरी साइड फ्लिप कर देंगे। और फ्लिप करने के बाद हम इसको बनाएंगे सिर्फ पाँच से छः सेकंड के लिए हमें दूसरी साइड इसको बनाना है। और ये जो Jalebi हम उतारते हैं ना, एकदम फुल फ्लेम जो होती है ना गैस की, उस पर हमें उतारनी है। तो देखिए ये बहुत अच्छी तरीके से हमारी जो Jalebi है वो रेडी हो चुकी है, एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी। अब हम इसे डाल देंगे सीधा चाशनी में। तो चाशनी जो है ना हमारी हल्की गुनगुनी है, एकदम हॉट चाशनी में भी नहीं डालना है और एकदम ठंडी चाशनी में भी इसको नहीं डालना है। तो हल्की गुनगुनी आपकी चाशनी होनी चाहिए। तो सारी जलेबियों को इसमें डाल लेने के बाद हमें बस इसे दो से तीन सेकंड में बाहर निकाल लेना है। एक पूरा इसको कोट करने के बाद दो से तीन सेकंड में हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे। तो एक बारी फिर से मैं आपको प्रोसेस रिपीट करके दिखा देती हूँ। Jalebi इस तरीके से मैंने निकाली है। आँच हमें तेज़ रखनी है और जब आप Jalebi इसमें डालें तो इसमें ना बबल्स उठने चाहिए, तो उससे समझ जाइए आपका जो घी है वो अच्छे से गर्म हुआ हुआ है और Jalebi आपकी अच्छी उतरने वाली है। तो एक बारी में कम से कम आप पाँच से छः Jalebi उतार सकते हैं। और देखिए ऑरेंज कलर की कितनी बढ़िया Jalebi हमारी रेडी हो रही है। सेम प्रोसेस है, उसके बाद हम इसको गर्मा गर्म निकाल के हम सीधा डाल देंगे इसको गुनगुनी चाशनी में और चाशनी अच्छे से कोट करने के बाद इसको हम निकाल लेंगे और ये हमारी है रेडी खाने के लिए। तो जब हमको कलरफुल नहीं बनानी है जलेबियाँ तो तो हमारा ये प्रोसेस जो है वो यहीं पे ख़त्म हो जाता है। बट जैसा कि आपने शुरू में मैंने आपको बताया था कि मैं फ्लैग थीम की जलेबियाँ बना रही हूँ, तो मुझे अब ग्रीन कलर वाले बैटर से जलेबियाँ उतारनी हैं। तो उसके लिए भी मैंने सेम प्रोसेस अपनाया है और राउंड राउंड करके मैंने इसमें भी Jalebi का बैटर पोर कर दिया है। ऑरेंज वाली जलेबियों के मुकाबले मेरी जो ये वाली जलेबियाँ हैं ना, ये थोड़ी बड़ी बड़ी साइज़ में बन रही हैं, क्योंकि इसके कोन का जो फ्रंट निप था वो मैंने शायद मोटा कट कर लिया है। बट एनीवेज ये भी दिखने में बहुत अमेजिंग लग रही हैं और टेस्ट वाइज दोनों सेम ही हैं, टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं है। बस वो कलर डिफरेंस जो आ जाता है ना, तो कलर से हमें क्या होता है ना, चीज़ें जब कलरफुल हो जाती हैं तो खाने का बहुत मन करता है। जितनी आसान ये जलेबियाँ बनाने में है उतनी ही टेस्टी और अमेजिंग ये खाने में होती है। तो रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करिएगा और कलर्स वाला जो एक्सपेरिमेंट है ना उसको भी ज़रूर करिएगा। I hope आपको पसंद आए। तो देखिए ये लास्ट लॉट है, इसको भी मैंने इसमें डाल लिया है चाशनी में और हमारी बहुत बढ़िया एकदम लाइट ग्रीन कलर की हमारी जो ये चाशनी में डूबी हुई प्यारी प्यारी जलेबियां हैं वो एकदम रेडी हो चुकी हैं और इनको उतार लेते हैं। इनको जो मैंने सर्व किया था ना वो रबड़ी के साथ सर्व किया था, तो रबड़ी की जो रेसिपी है वो मैं आगे पोस्ट कर दूंगी। आज के लिए मैं अभी सिर्फ Jalebi की रेसिपी आप लोगों के लिए पोस्ट कर रही हूँ। तो अगर आज की वीडियो आपको मेरी पसंद आई हो और ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बराबर टाइम पे मिलता रहे। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। मैं जल्दी मिलूंगी आपसे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए हैप्पी इंडिपेंडेंस डे और खुश रहिए, मज़े करिए और मीठी मीठी जलेबियाँ खाइए इस इंडिपेंडेंस डे पे। तो चलिए दोस्तों मैं विदा लेती हूँ आपसे। मैं जल्दी मिलूंगी आपसे एक, एक तड़कती भड़कती नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you so much for watching.